प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, rashtriy aay evam yogyata Aadhar chhatravritti Pariksha 2025 के लिए हम लोग उत्तर प्रदेश NMMS EXAM 2024 का रियल पेपर सॉल्व कर रहे थे। इसी श्रृंखला में आपने पहले पार्ट में देखा था, एक से लेकर 35 तक के प्रश्नों को हमने सॉल्व कराया था। दूसरे पार्ट में हमने 36 से लेकर के 64 तक के प्रश्नों को हल किया था। ये बच्चों आपका तीसरा पार्ट है जिसमें 65 से लेकर 90 तक के प्रश्नों को हल कर देंगे और इस प्रकार से 2024 का Mat PAPER कंप्लीट हो जाएगा। सेट पेपर को हमने पहले ही ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो आप उसको भी देख लीजिए। तो आइए बच्चों देखते हैं, और ये प्रश्न पत्र बेहद इम्पोर्टेंट है, इसलिए हमने इसको पूरा कंप्लीट अच्छे से सॉल्व कराया है। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं वीडियो को। एक बार सभी लोग अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। प्रश्न संख्या 65 से 77 तक संख्या या अक्षर के श्रेणीक्रम पर आधारित प्रश्न दिए गए हैं। प्रत्येक श्रेणी में लुप्त पद को प्रश्न चिन्ह से दर्शाया गया है। नीचे दिए गए चार विकल्पों में से लुप्त पद को ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न 65 का सही आंसर क्या हो जाएगा? और इसमें जो आपका श्रेणी दी गई है ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हुई थी, तो इसमें आप श्रेणी इस प्रकार से लिख लीजिए, 2 आएगा, फिर 5, फिर आपका 9 होगा, फिर 19, इसके बाद 37। इसके अनुसार आप कमेंट कीजिए सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर। तो इसमें बच्चों आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 2, 75 आपका सही आंसर आया है। और कैसे किया गया है, 2 को पहले 2 से गुणा किया गया है, उसके बाद 1 जोड़ दिया गया है। तो 2 को 2 से गुणा करेंगे तो 4 आएगा, 4 में 1 जोड़ देंगे तो 5 आपका दूसरा वाला अंक आ जाएगा। ऐसे ही दूसरे वाले अंक में 2 से गुणा करेंगे तो 2 पंचे 10, यानी 5 दूनी 10, 10 से 1 घटा देंगे तो आपका 9 आएगा, तीसरा वाला अंक आएगा। अब 9 को हम फिर से 2 से गुणा करेंगे तो 9 दूनी 18 और 1 प्लस कर देंगे तो 19 आ जाएगा। तो 18 और प्लस 1 बराबर 19 हो जाएगा। अब इसके बाद क्या होगा, 19 दूना 38 और 1 घटा देंगे तो 37 आ जाएगा। अब फिर आगे आपको क्या करना है, जोड़ना है, तो 37 दूना 74 होता है और 1 जोड़ देंगे तो 75 आ जाएगा। तो ऐसे जो है इसको बनाया गया है, ऑप्शन नंबर 2 सही है। 66 नंबर प्रश्न है 4 8 28 80 और 244। इसमें आप लोग कमेंट कीजिए सही आंसर क्या है। तो 66 में बच्चों चौथा ऑप्शन सही है, 728 का सही जवाब आएगा। और इसमें सेम 65 नंबर की तरह ही किया गया है। इसमें 4 को 2 से गुणा किया गया, ए, 4 को 3 से गुणा किया गया है। 4 को 3 से गुणा करेंगे तो हो जाएगा 4 तिया 12 और माइनस करेंगे चार तो आपका आठ आएगा। ठीक, ऐसे ही नेक्स्ट में करेंगे तो आठ को गुणा करेंगे चार से तो हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, बत्तीस माइनस चार करेंगे तो आपका आएगा अट्ठाईस। ऐसे ही आगे करेंगे तो सात सौ अट्ठाईस आंसर आएगा। इसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर सड़सठ दिया गया है, इसका बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। तो सड़सठ का बच्चों हम आशा करते हैं कि आप लोग ये सवाल कर लोगे, इसलिए सड़सठ का ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। चलिए चौथा ऑप्शन इसका सही है, सत्ताईस पी आंसर आएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न है are you x A D, तो अगला कौन सा अक्षर होगा? तो अड़सठ का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी यहाँ पर जी आपका आएगा, तो दूसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर बच्चों तीन तीन प्लस किया गया है, आर के बाद तीन प्लस करोगे तो यू आएगा, यू के बाद तीन प्लस करोगे तो एक्स आएगा, एक्स के बाद तीन प्लस करोगे तो ए आ जाएगा, और डी के बाद तीन प्लस करोगे तो जी आ जाएगा। ठीक, तो ऐसे तीन तीन प्लस करके बना दिया गया है। उनहत्तर नंबर प्रश्न आपका दिया गया है P M T O O S N Q R M S Q, तो इसमें बच्चों क्या संबंध है? चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। चलिए इसका बच्चों उनहत्तर का सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, जिन्होंने पहला ऑप्शन दिया है उनका सही है। सत्तर नंबर प्रश्न बच्चों दिया गया है, इसको आप बनाइए। ये प्रश्न बच्चों ऑलरेडी हमने बहुत सारे वीडियो के माध्यम से बताया हुआ है कैसे आपको करना है। तो सत्तर का बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर आप दूसरे ऑप्शन के अनुसार भरोगे तो आपका सही आंसर आएगा। ठीक, हालांकि यहाँ पर देखो कहीं पर भी डबल अक्षर नहीं हो रहा है, इसलिए सिंगल सिंगल चलेगा। तो पहले आपका ए भर जाएगा, फिर बी भर जाएगा, फिर आपका ए बी, तो ऐसे जो श्रृंखला बनेगी A B A B A B करके जो है श्रृंखला बन जाएगी। ऐसे ही इकहत्तर नंबर प्रश्न है और इसका आंसर कीजिए। चलिए इसमें आपका देखो डबल यहाँ पर हो रहा है, तो डबल हो सकता है इसका मतलब है। तो इकहत्तर को अगर ऑप्शन नंबर बी के अनुसार आप भरेंगे तो सही जवाब आ जाएगा। इसमें भी आपका दूसरा ऑप्शन ही सही है। ठीक, तो पहले इसको पेंसिल से आप भरिएगा और पेंसिल से जैसे ही आप ट्राई करेंगे तो आपको एक जो है क्रम मिल जाएगा, एक पैटर्न बन जाएगा। ठीक, चलिए बहत्तर नंबर कीजिए। यहाँ पर क्या आपका सही आंसर हो जाएगा बहत्तर नंबर में M A N man, M A N man, M A N man, तो मैन मैन बनाते हुए श्रृंखला बनेगी और बहत्तर का सी ऑप्शन सही है।
चलिए बहत्तर का तीसरा ऑप्शन आपका बच्चों सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तिहत्तर नंबर प्रश्न है ए और खाली स्थान फिर बी ए, तो इस श्रृंखला में कौन सा आंसर सही होगा? तो तिहत्तर का बच्चों ऑप्शन नंबर आएगा डी, और इसमें A B B A B B A B B करके ऐसे श्रृंखला बनेगी। ऑप्शन नंबर डी इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा। चौथा नंबर सही है तिहत्तर का। चौहत्तर में बच्चों सही आंसर बताइए क्या हो जाएगा। चलिए चौहत्तर को आप ट्राई कीजिए ऑप्शन नंबर डी के अनुसार। डी से जब आप इसको ट्राई करेंगे तो एक बनेगा T S T T S T T S T करके श्रृंखला बन जाएगी, पैटर्न बन जाएगा। पचहत्तर नंबर प्रश्न बच्चों है, तो इसका बच्चों सही जवाब क्या हो जाएगा पचहत्तर नंबर में। चलिए पचहत्तर का बच्चों पहला ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन के अनुसार आप ट्राई कीजिए, बिल्कुल राइट आंसर आपको मिलेगा। छिहत्तर नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो इसमें आपका सी ऑप्शन बच्चों सही होगा। ठीक, छिहत्तर का सी ऑप्शन सही है। और सतहत्तर का बात करते हैं तो इसमें आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो ऐसे बच्चों प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और इस टाइप के प्रश्नों को कैसे हल करना होता है हमने अलग से वीडियो भी बना दिया है, तो प्लेलिस्ट में अगर देखेंगे तो आपको मिलेगा। और इसके बाद अठहत्तर से लेकर पचासी के बीच जो प्रश्न दिए गए हैं ये वेन डायग्राम से संबंधित प्रश्न हैं। तो पहले आप वेन डायग्राम जो इसमें दिए गए हैं इनको आप देख लीजिए ताकि प्रश्नों को सॉल्व करने में आसानी हो। तो अठहत्तर का बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? सप्ताह, दिन और वर्ष। तो सप्ताह, दिन और वर्ष किससे संबंधित है? चलिए बताइए। हम्म, वर्ष आपका बड़ा गोला हो जाएगा, उसके अंदर आपका हो जाएगा सप्ताह और उसके अंदर दिन। तो इस प्रकार से बनेगा, पहले आकृति बनेगी। और पहली आकृति देखो पहले सेट फर्स्ट आपका किस ऑप्शन में दिया गया है, तो सेट फर्स्ट जो है ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है, तो तीसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अठहत्तर का बच्चों सी ऑप्शन सही है। इसके बाद उन्यासी नंबर प्रश्न की बात करते हैं। इसमें लिखा है वाहन, बस, कार। तो वाहन के अंतर्गत ही आपके ये आपका मान लो वाहन हो गया और उसी में आपका कार आ गया, उसी में आपकी बस आ जाएगी। तो इस हिसाब से आपका कौन सा बनेगा?
सेट दो बनेगा और सेट दो आपका दिया गया है पहले ऑप्शन में, तो उन्यासी का पहला ऑप्शन जिन बच्चों ने दिया है उनका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्सी नंबर, न्यायाधीश चोर, न्यायाधीश चोर और अपराधी, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? देखो अपराधी जो, जो चोर होता है वो अपराधी होता है, तो चोर का एक गोला और अपराधी उसके अंदर है ना, न्यायाधीश अलग हो जाएगा, तो इस प्रकार का सेट बनेगा। तो अस्सी का जिन बच्चों ने सही आंसर दिया है बी ऑप्शन, उनका सही आंसर है। तीन आपका हो जाएगा, तीसरा सेट बनेगा। इक्यासी है सरसों जौ और आलू, सरसों जौ और आलू, तो फसलें हैं और सब अलग-अलग हैं, इसलिए आपका पहला ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, इसका चौथी आकृति बनेगी। एक बार चेक कर लीजिए चौथी आकृति कौन सी है। हम्म, चौथी वाली आकृति में ये सब आपके अलग-अलग दिए गए हैं, तो चौथी आकृति के हिसाब से पहला ऑप्शन आपका बनेगा इक्यासी का। चलिए बयासी है गुलदस्ता फूल पंखुड़ी, तो गुलदस्ता फूल पंखुड़ी, तो गुलदस्ता में आपका आ जाएगा फूल, फूल में आपका पंखुड़ी, तो इसका जो वेन डायग्राम बनेगा वो कैसा बनेगा, इस प्रकार का बनेगा, इस प्रकार का डायग्राम बनेगा। तो बयासी का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दूसरा ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तिरासी है अणु प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन, अणु प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, तिरासी का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो अणु के अंदर ही प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, अणु के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसमें आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, इस प्रकार से आपका हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा बच्चों तिरासी का, चलिए सी ऑप्शन सही है, दूसरा वाला बनेगा। चौरासी नंबर प्रश्न, ईमानदारी बुद्धि अभिक्षमता। चलिए तीनों बच्चों अलग-अलग चीज़ हैं, ईमानदारी अलग चीज़ है, बुद्धि अलग है, अभिक्षमता अलग-अलग है। तो इसका set first, option number first बनेगा, सेट चार बनेगा। चलिए पचासी नंबर प्रश्न है टीचर कॉलेज स्टूडेंट, इसमें क्या संबंध है? टीचर कॉलेज स्टूडेंट, तो टीचर कॉलेज स्टूडेंट, तो कॉलेज जो है, कॉलेज में आपके दोनों आ जाएंगे, टीचर और स्टूडेंट, तो इस प्रकार से आपका बनेगा।
दोनों आपके हो जाएंगे कॉलेज के अंदर। तो ये डायग्राम बनेगा आपका पचासी का बी सही है, यानी दूसरा डायग्राम आपका बनेगा। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए, तो इसके बाद बच्चों छियासी नंबर से जो प्रश्न हैं और छियासी से नब्बे तक के जो प्रश्न हैं वो सूचना पर आधारित प्रश्न हैं। सूचना इस प्रकार से दी गई है। सूचना कहती है कि पांच व्यक्ति P Q R S T हैं, एक फुटबॉल खिलाड़ी, एक फुटबॉल खिलाड़ी है, एक शतरंज खिलाड़ी है, एक हॉकी खिलाड़ी है। पी और एस अविवाहित महिलाएं हैं, किसी भी खेल में भाग नहीं लिया है। ठीक, कोई भी महिला शतरंज और फुटबॉल की खिलाड़ी नहीं है। यहाँ एक विवाहित जोड़ा है जिसका टी जिसका पति है, क्यू आर का भाई है और वो ना ही शतरंज खिलाड़ी है और ना ही हॉकी खिलाड़ी है। तो आप इसके आधार पर जो है प्रश्नों के उत्तर देना है। तो हमने साड़ी जो है, साड़ी का जो स्क्रीनशॉट है लगा दिया है, उसको आप देखें और उसके आधार पर इसके उत्तर दीजिए। और साड़ी जो है अपने आप से बनाने का प्रयास कीजिएगा, समझ समझ के थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, लेकिन जैसे ही आपकी साड़ी तैयार हो जाएगी आप लोग इसको तुरंत जो है आंसर कर लेंगे। पांच प्रश्न पाँच सेकंड में हो जाएंगे, बस आपको साड़ी तैयार करनी है, बनाना सीखना है। तो छियासी का बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? हॉकी खिलाड़ी कौन है? तो हॉकी खिलाड़ी आपका हो जाएगा छियासी का सी ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर तीन यानी आर आपका खिलाड़ी हो जाएगा, हॉकी खिलाड़ी। सत्तासी का सही आंसर शतरंज खिलाड़ी कौन है? तो शतरंज खिलाड़ी आपका सत्तासी का डी ऑप्शन बच्चों दिया गया है, टी हो जाएगा। अट्ठासी नंबर प्रश्न है, टी की पत्नी कौन है? तो अट्ठासी का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आर जो है पत्नी है टी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नवासी नंबर, तीन महिलाएं हैं, तो तीन महिलाएं कौन कौन सी हैं? तो नवासी का बच्चों सही आंसर है option number D, P R S, ये महिलाएं हैं। और नब्बे नंबर प्रश्न है, कौन फुटबॉल खिलाड़ी है? तो नब्बे का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्यू जो है फुटबॉल खिलाड़ी हो जाएगा। तो इस प्रकार से बच्चों ये आपका 2024 में 24 के लिए जो आया प्रश्न पत्र था ये पूरा कंप्लीट है। और इससे संबंधित, इस पेपर से संबंधित सभी जो वीडियो हैं वो असली पेपर की प्लेलिस्ट में आपको सीरियल से मिल जाएंगे, तो आप उनको ज़रूर देखिए। इसके अलावा साढ़े सात बजे की लाइव क्लास में आप लोग ज़रूर जुड़िएगा। सेट पेपर से संबंधित पूरे नब्बे प्रश्नों को आज की वीडियो में सॉल्व किया जाएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।